नमस्कार दोस्तों, नोबेल पुरस्कारों की घोषणा हो चुकी है। 2018 के नोबेल पुरस्कार घोषित किए जा चुके हैं। अलग अलग विषयों में पाँच विषयों में नोबेल पुरस्कार दिए गए और साहित्य एक ऐसा विषय इस बार रहा जिसमें नोबेल पुरस्कारों की घोषणा नहीं की गई। कारण था उसका हैश मी टू जो आंदोलन चल रहा था, जो मुद्दा था, उसके कारण से ये नोबेल पुरस्कार नहीं दिए गए हैं। किसी भी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कभी कभी विषय भी पूछ लिया जाता है कि नोबेल पुरस्कार जो दिए गए हैं वो किस सब्जेक्ट पे दिए गए हैं। नाम पे दो प्रश्न बहुत छोटे वाले प्रश्न बनते हैं, लेकिन स्टेटमेंट बेस्ड जो प्रश्न होते हैं वो विषय पर पूछ लिए जाते हैं कि किस विषय पर ये नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं। ऐसे में हमको नाम तो पढ़ना ही है कि किसको कौन सा दिया गया है, और साथ में ये भी देख लेना है कि उस विषय में, यानी कि जैसे मान लीजिए अर्थशास्त्र में दिया जा रहा है तो किस टॉपिक पर दिया गया है, यानी कि विषय क्या था जिस पर प्राप्तकर्ता, जो नोबेल पुरस्कार का प्राप्तकर्ता है, जिसने वर्क किया था। तो ऐसे हम एक एक करके सारे पुरस्कारों को देखते हैं। पहला पुरस्कार है फिजियोलॉजी या चिकित्सा का पुरस्कार, जो इस लिस्ट में है। ये दिया गया जेम्स पी एलियस एलिसन और तसाकु होंजो को। तो जेम्स पी एलिसन जो है ये यूएसए के हैं और तसाकु होंजो ये जापान के हैं। ये ना इसमें छूट गया है, ये है जापान के। दोनों का नाम याद रखिएगा, एलिसन और होंजो। इनको ऋणात्मक प्रतिरक्षा विनियमन के अवरोध में कैंसर थेरेपी की खोज के लिए, ऋणात्मक प्रतिरक्षा विनियमन के अवरोध से कैंसर थेरेपी की खोज के लिए दिया गया है। विषय बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कैंसर एक ऐसी बीमारी बनती चली जा रही है जिनके केस अब बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। भारत में भी इनके पीड़ितों की संख्या खूब ज़्यादा है और अभी भी जो सामान्य जनता है उसके बस की बात नहीं है इसका इलाज करा पाना, और अगर ये लास्ट स्टेज में पहुंच जाता है तो इलाज वैसे भी मुश्किल हो जाता है। दूसरा पुरस्कार है भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान में आर्थर अश्किन और जेरार्ड मॉरो, डोना स्ट्रिकलैंड, इन तीन लोगों को दिया गया है। इसमें से जो ये अश्किन है, आर्थर अश्किन, ये यूएसए के हैं, जेरार्ड मॉरो ये फ्रांस के हैं और डोना स्ट्रिकलैंड ये कनाडा के हैं। हर देश के नाम का एक पैटर्न होता है, तो वो आप अगर कई बार नाम, जैसे एक देश के कई व्यक्तियों के नाम आपने पढ़े हैं तो आप लगभग जान जाते हैं। तो Donna Strickland Canada, Gerard Mourou ये फ्रांस के, आर्थर अस्किन यूएसए के हैं। लेजर भौतिकी के क्षेत्र में ग्राउंड बैंक ब्रेकिंग आविष्कारों के लिए इनको दिया गया है। लेजर भौतिकी के क्षेत्र में ग्राउंड ब्रेकिंग आविष्कारों के लिए इनको ये भौतिक विज्ञान का पुरस्कार तीन लोगों को दिया गया है। रसायन विज्ञान फ्रांसिस एच अर्नाल्ड और जॉर्ज पी स्मिथ, इन दोनों को दिया गया। लेकिन इन दोनों लोगों के टॉपिक देखिए अलग अलग हैं। फ्रांसिस एच अर्नाल्ड जो यूएसए हैं, ये एंजाइमों के निर्देशित विकास के लिए, गाइडेड डेवलपमेंट के लिए दिया गया है। और जॉर्ज पी स्मिथ जो यूएसए के हैं और साथ में इनके हैं sir Gregory P Venter UK, इन दो लोगों के साथ ये देखिए, इन दोनों लोगों ने मिलकर पेप्टाइड्स और एंटीबायोटिक के फेज डिस्प्ले के लिए कार्य किया है। तो फ्रांसिस एस अर्नाल्ड ने इसको शेयर किया है दो अन्य लोगों के साथ, जॉर्ज पी स्मिथ और सर ग्रेगरी पी विंटर के साथ में, ठीक है ना। इसमें देखिए दो लोग आ रहे हैं, अगर टोटल देखा जाए तो फ्रांसिस एच अर्नाल्ड और जॉर्ज पी स्मिथ ये यूएसए के हैं, और एक जो ये नाम है ग्रेगरी पी विंटर ये यूके के हैं, इनको दिया गया है। टॉपिक याद रखिएगा, पेप्टाइड्स और एंटीबॉडी के फेज डिस्प्ले के लिए और एंजाइमों के गाइडेड विकास यानी कि निर्देशित विकास के लिए। शांति का नोबेल जो दिया गया वो दिया गया डेनिस मुकवेज कांगो और नाडिया मुराद इराक, इन दोनों लोगों को दिया गया। ये नाडिया मुराद महिला है और डेनिस मुकवेज ये कांगो की हैं, इन दोनों लोगों को मिलकर दिया, मिलाकर दिया गया। दोनों लोग इसके विजेता हैं। युद्ध और सशस्त्र संघर्ष के हथियार के रूप में यौन हिंसा के उपयोग को खत्म करने के अपने प्रयासों के लिए इनको दिया गया है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, यौन हिंसा का मामला जहां आता है वहां पर प्रश्न वैसे ही महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला जो पुरस्कार है वो आर्थिक विज्ञान का पुरस्कार है। आर्थिक विज्ञान का पुरस्कार इस बार जो दिया गया है विलियम डी नार्डहास जो यूएसए के हैं, साथ में इनके पॉल एम रोमर ये भी यूएसए के हैं, दोनों को मिलाकर दिया गया है। विलियम डी नार्डहास का जो टॉपिक है लंबे समय से चलने वाले व्यापक आर्थिक विश्लेषण में जलवायु परिवर्तन को एकीकृत करने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। और पॉल एम रोमर मिलता जुलता टॉपिक है, लंबे समय से चलने वाले व्यापक आर्थिक विश्लेषण में तकनीकी नवाचारों को एकीकृत करने के लिए यह पुरस्कार इनको दिया गया है। यानी कि दोनों लोगों का व्यापक आर्थिक विश्लेषण ही है लंबे समय से चलने वाला, लेकिन विलियम डी नार्डहास का जलवायु परिवर्तन को एकीकृत करने के लिए इसमें और पॉल एम रोमर का तकनीकी नवाचारों को एकीकृत करने के लिए पुरस्कार ये प्रदान किया गया है। और पहली बार मैं आपको बता चुका हूं कि me too hash me too hashtag me too के मुद्दे के कारण सत्तर वर्षों में साहित्य का पुरस्कार ऐसा पहली दफ़ा हुआ है कि नहीं दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उन तक भेजिएगा। पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। करंट अफेयर्स के वीडियोस जो छूटे थे इधर वो कंप्लीट कर दिए गए, उनको देखते रहिए। Thank you, thank you very much, all the best. फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ।